Hello student, welcome to my Mathur's classes. Mathur's classes से Renu Mathur आज आपके लिए लेके आई हूँ न्यू अपडेट। क्या है कि आप सबके एग्ज़ाम्स, आप सबको पता है कि एक और दो अगस्त को फर्स्ट ईयर के प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है और तीन और चार अगस्त को सेकंड ईयर वालों के प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है और आठ अगस्त से अपने सीबीटी एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो इसका पेपर पैटर्न बता देती हूँ कि पेपर पैटर्न कैसे आएगा और कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे और कितने क्वेश्चन अपन सही करेंगे उससे अपन पास हो सकें। तो ये पूरी वीडियो आप एंड तक देखना ताकि आपको पता चले कि भाई हमको कितने क्वेश्चन सही करने हैं और हमको कैसे पास होना है, अलग अलग सब्जेक्ट में पास होना है या एक साथ पास होना है, या पूरी वीडियो आप देखोगे तो ही आपको पता चलेगा। तो सबसे पहले तो मैं ये आपको बता रही हूँ कि सबसे पहले तो अपने पास होता है फॉर्मेटिव असेसमेंट। फॉर्मेटिव असेसमेंट के अपने पास होते हैं इसको, जिसको अपन सेशनल्स कहते हैं। ये 200 मार्क्स का होता है जो आपकी क्लास टीचर के हाथ में होता है, जिनका अपन पूरे साल अपन कैसे आए, किस तरीके से आए, अपना बिहेवियर कैसा रहा, अपन ने जो क्वार्टरली एग्जाम्स, मंथली एग्जाम्स दिए उनके आधार पर और पूरे क्लास में प्रैक्टिकल अपन ने कैसे किया, थ्योरी कैसे किया, तो इन सब के आधार पर आपके ये 200 मार्क्स आपके टीचर के हाथ में रहते हैं। तो इनको कहते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट, सेशनल्स जिनको अपन कहते हैं। अब जो 200 मार्क्स का होता है सेशनल्स, उसमें से 60% अपन को लाने ज़रूरी होते हैं। 60% यानी कि 120 नंबर अपन को मिनिमम लाने ही चाहिए जिससे अपन पास हो सके। अगर अपन को टीचर है जो 200 मार्क्स में से 120 नंबर नहीं देते हैं, 118 या 117 15 देते हैं, तो अपन सेशनल में फेल हो सकते हैं। तो पहली बात तो ये है कि आपका जब फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स आपको मिलते हैं तो इस हिसाब से आपको साल भर, दो साल अलग अलग फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में सेशनल्स अलग अलग जाते हैं। तो अपने टीचर का ज़रूर कहना माने ताकि जो टीचर आपको नंबर देता है तो उस हिसाब से देता है और आपकी उस एक्टिविटी के आधार पर भी नंबर होते हैं और जो मंथली एग्ज़ाम देते हैं, क्वार्टरली एग्ज़ाम देते हैं, उन सभी के आधार पर ये 200 मार्क्स आपके टीचर के हाथ में होते हैं। तो उसमें अपन को 60% लाना ज़रूरी है, यानी कि 120 नंबर मिनिमम लेना ही लाना है। सेकंड आता है प्रैक्टिकल एग्ज़ाम, जो अभी आपके एक अगस्त और दो अगस्त को फर्स्ट ईयर के हैं और तीन और चार अगस्त को सेकंड ईयर वालों के प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है। प्रैक्टिकल एग्ज़ाम जो होता है वो ढाई सौ मार्क्स का प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होता है, जिसके अंदर भी अपन को सिक्सटी परसेंट पासिंग मार्क्स लाने पड़ते हैं, यानी कि डेढ़ सौ नंबर तो कम से कम लाने ही पड़ेंगे। अब अब प्रैक्टिकल एग्जाम में क्या होता है, प्रैक्टिकल एग्जाम में अपन को प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पेपर आता है, वो एक तो रिटर्न वर्क जो अपन ने किया है उसके आधार पर Marks मिलते हैं, एक अपन वाइवा जो देते हैं उसके आधार पर Marks मिलते हैं, कुछ अपनी प्रैक्टिकल फाइल के भी Marks होते हैं, वो अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूट होते हैं और जो अपन प्रैक्टिकल करते हैं आज से उनके भी Marks अलग होते हैं। तो वो प्रैक्टिकल एग्जाम में अलग-अलग क्वेश्चन के अलग-अलग Marks होते हैं। तो वो ढाई सौ नंबर का प्रैक्टिकल एग्जाम का नंबर जाता है, उसमें से सिक्सटी परसेंट अपन को लाना पड़ेगा, यानी कि डेढ़ सौ नंबर कम से कम लाना ही पड़ेगा। तो अब हो जाओ तैयार प्रैक्टिकल एग्जाम की तैयारी के लिए। एक और दो अगस्त, तीन और चार अगस्त को प्रैक्टिकल एग्जाम है, तो आप सभी फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के स्टूडेंट एकदम रेडी हो जाओ प्रैक्टिकल की तैयारी के लिए, क्योंकि ढाई सौ नंबर का प्रैक्टिकल है। दो सौ सेशनल चले गए, ढाई सौ नंबर ये प्रैक्टिकल के चले गए। अब तीसरी बात आती है सीबीटी एग्जाम की। सीबीटी एग्जाम की computer based test online exam होएगा, जो आपके डेढ़ सौ Marks का एग्जाम होगा। अब पहले तो क्या होता था, ट्रेड थ्योरी अलग होता था, वर्कशॉप इसका कैलकुलेशन और ईएस का एक पेपर होता था और इंजीनियरिंग ड्राइंग का अलग पेपर होता था। परंतु अब चाहे फर्स्ट ईयर हो चाहे सेकंड ईयर हो, ये बात ध्यान से सुनना और पूरी वीडियो को ज़रूर देखना। चाहे फर्स्ट ईयर है चाहे सेकंड ईयर है, सभी का कॉमन पेपर, मतलब कि इंजीनियरिंग ड्राइंग भी सीबीटी एग्जाम में आ रहा है, तो trade theory plus workshop calculation and science plus engineering drawing plus employability इसके लिए सारे सब्जेक्ट एक साथ एक ही पेपर में होएगा। और वो कितने नंबर का पेपर होएगा, डेढ़ सौ नंबर का पेपर होएगा। अब अपन देखते हैं कि डेढ़ सौ नंबर का जो पेपर है वो कैसे कैसे नंबर डिस्ट्रीब्यूट हुए और अपन को किस सब्जेक्ट में कितने नंबर लाएंगे तो अपन पास होंगे। तो पूरी वीडियो को ज़रूर देखें। उससे पहले मैं आपको यही कहना चाहूँगी कि अगर आप हमारे Channel से नए जुड़े हैं तो Channel को एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए, ऑल बेल पर क्लिक कर दीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आएगा। वीडियो को पूरी देख के लाइक और कमेंट शेयर ज़रूर करें ताकि सभी स्टूडेंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिले। इसमें आपका कोई कहीं से भी पैसा नहीं लग रहा है, जितनी इच्छा हो जितनी बार भी आप इसको देख सकते हो। अब अपन देखते हैं कि इन सबको पेपर को कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया है। तो अब देखते हैं, ये देखो कि अपने सब्जेक्ट मैंने एक टेबल बना दी है। क्या है, सबसे पहले तो सब्जेक्ट्स लिखे हैं, टोटल क्वेश्चंस कितने आएंगे वो लिखे हैं, टोटल Marks कितने Marks आए उसमें से पासिंग Marks कितने लाने हैं और पासिंग Marks में भी कितने क्वेश्चन अपन सही करेंगे तो अपने पास इतने नंबर आएंगे। तो इसमें अपन देखते हैं सभी सब्जेक्ट का एक ही पेपर कॉमन है, trade theory, workshop calculation and science, engineering drawing और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल। चाहे फर्स्ट ईयर का हो चाहे सेकेंड ईयर का हो, सभी के लिए अपडेट सेम ही है। अब आता है टोटल क्वेश्चन कितने आएंगे। ट्रेड थ्योरी है उसके अंदर अड़तीस क्वेश्चंस आएंगे, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस है उसके अंदर छः क्वेश्चन आएंगे, एम्प्लॉय इंजीनियरिंग ड्राइंग है उसके अंदर छः क्वेश्चन आएंगे और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स है जिस पर वेटेज बहुत ज़्यादा हो गया है उसके पच्चीस क्वेश्चन आएंगे। कहने का मतलब टोटल सब मिला के सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे। दो घंटे का आपके पास टाइम होगा। सीबीटी एग्जाम का टाइम कितने ओवर, टू आवर का टाइम होगा। फिर आता है टोटल Marks, कितने Marks का क्वेश्चन पेपर है। तो अब अपने को हर क्वेश्चन दो नंबर का है, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो। तो जैसे अड़तीस क्वेश्चन है तो दो नंबर का एक क्वेश्चन हुआ तो टोटल छिहत्तर नंबर का ट्रेड थ्योरी हो गया। छः नंबर छः क्वेश्चन है तो बारह नंबर का पेपर हो गया। इंजीनियरिंग ड्राइंग में भी छः नंबर का छः क्वेश्चन है तो बारह नंबर का पेपर हो गया। और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल जिसका वेटेज बहुत ज़्यादा हो गया है, जिसको सारे आईटीआई के स्टूडेंट है बहुत कम स्टडी करते हैं, पास हो जाएंगे पास हो जाएंगे, परंतु अब आपको पूरी मेहनत करनी ही पड़ेगी। तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, दो नंबर का एक क्वेश्चन है तो पचास Marks का हो गया। इन सब की टोटल अपन करते हैं तो डेढ़ सौ नंबर का पेपर हुआ। कहने का मतलब सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे और डेढ़ सौ नंबर का पेपर। अब अपन को देखना है कि अपन को इन सब्जेक्ट में पास होने के लिए क्या करना पड़ेगा, कितने नंबर लाने हैं और कितने क्वेश्चन अपन सही करेंगे तो अपन पास होंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि अलग-अलग सब्जेक्ट्स में अलग-अलग पास होना ज़रूरी है। सब सब्जेक्ट में पास होना ज़रूरी है, ऐसे नहीं कि पास होने के लिए केवल इक्यावन नंबर ही चाहिए तो अपन ने इक्यावन नंबर आ गए तो अपन पास हो गए। नहीं बेटा, ऐसा नहीं होगा। सभी सब्जेक्ट में अपन को पास होना पड़ेगा। अब अपन देखते हैं कि कितने नंबर पासिंग Marks चाहिए। ट्रेड थ्योरी है उसके अंदर छब्बीस नंबर अपन को कम से कम चाहिए पास होने के लिए। छब्बीस नंबर यानी कि तेरह क्वेश्चन अपने सही होंगे तो ही अपन ट्रेड थ्योरी में पास होंगे। फिर आता है वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस के अंदर कम से कम पासिंग Marks चार नंबर होना चाहिए, यानी कि दो क्वेश्चन अपन सही करेंगे तो चार नंबर अपने आ जाएंगे। ऐसे कि ऐसे इंजीनियरिंग ड्राइंग है, अब चार नंबर ही पासिंग Marks चाहिए और कितने क्वेश्चन सही करेंगे, दो क्वेश्चन अपन सही करेंगे तो चार Marks आ जाएंगे। एम्प्लॉयबिलिटी इसके लिए जिसके अंदर अपन को पासिंग Marks पचास में से सत्रह नंबर चाहिए। सत्रह कब आएंगे, जब नौ क्वेश्चन अपन सही करेंगे तो सत्रह नंबर आ जाएंगे। कहने का मतलब ये है कि अब क्या है कि इंजीनियरिंग ड्राइंग और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस इतना बड़ा कोर्स है, उसमें से कोई भी छः छः क्वेश्चन ही आएंगे तो अपन को बहुत अच्छे से तैयारी करनी पड़ेगी कि भाई कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं। अब अपन को कहीं ड्राइंग नहीं बनानी है, हाँ ये है कि डायग्राम बना हुआ आ जाएगा और अपन को देखना है कि किसका डायग्राम है। तो आप आपको तैयारी करने के लिए बहुत ही कम टाइम है, तो जल्दी से जल्दी आप अपनी पूरी तैयारी कर लीजिए। और सब मैंने बता दिया है कि कम से कम कितने क्वेश्चन सही करेंगे तो अपन पास होएंगे और कितने कम से कम कितने नंबर आएंगे तो हम पास होएंगे। और सभी का एक कन्फ्यूजन था, कई बार बहुत सारे मेल आए थे कि मैडम अलग-अलग सब्जेक्ट में पास होना पड़ेगा क्या, तो मेरा आपसे यही कहना है कि सभी सब्जेक्ट में अलग-अलग अपन को पास होना पड़ेगा और अलग-अलग ही अपन को उत्तर देने पड़ेंगे। तो आप सब अच्छे से तैयारी कर लीजिए। ट्रेड थ्योरी की मैंने बहुत सारी वीडियोज आप प्लेलिस्ट में जाके देखिए, बहुत सारी वीडियोज मैंने दे रखी है, आप उससे तैयारी कीजिए। वर्कशॉप कैलकुलेशन की भी पूरी वीडियो तो नहीं दे रखी है, पर हाँ तीन चार तीन चार video first year second year में दे रखी है, परंतु ट्रेड थ्योरी में फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में पूरा कोर्स दे रखा है। और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के नाम से है, जो मॉक टेस्ट के नाम से है, उन सभी को भी आप पूरा वीडियो को देखो तो आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन इन्हीं में से ही आ रहे हैं। और साथ साथ आपको प्रैक्टिकल एग्जाम की भी अपडेट दे दूंगी। एक और दो को जो प्रैक्टिकल एग्जाम है उसमें से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कौन से आने वाले हैं और तीन और चार को एग्जाम है उसका भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कौन से आने वाले हैं। तो बहुत ही जल्दी आपके पास ये वीडियो मिल जाएगी। उससे पहले मैं आप सभी को यही कहना चाहूँगी कि सीबीटी एग्ज़ाम की तैयारी के लिए आप प्ले लिस्ट में सारी वीडियोज को देखें और अपने ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट को फ्री में ही बेनिफिट मिल जाएगा। नेक्स्ट मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।